दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy channel पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मानव रोगों से संबंधित टॉप 40 क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बार-बार रिपीट होते हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिल जाएंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निमोनिया किस सूक्ष्म जीव के कारण होता है? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जीवाणु के कारण, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर। दूसरा क्वेश्चन आता है, पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एंट अमीबा, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरा आता है, विटामिन ए की कमी से क्या होता है? दोस्तों, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है रतौंधी, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री का right answer. Question number four आता है, पीलिया रोग किसके संक्रमण के कारण होता है? दोस्तों, पीलिया रोग जो है ये यकृत के संक्रमण के कारण होता है, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer. Question number five है, एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों, आंखों की, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा पांचवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। देखिए, सात हज़ार के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी PDF है, जो कि सबसे ज़्यादा मतलब बच्चों को भी पसंद आ रही है और इसके जो क्वेश्चंस का लेवल है दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है। मतलब एग्जाम ओरिएंटेड, अगर आप एसएससी सीजीएल की भी तैयारी कर रहे हैं ना, या सीएचएसएल की कर रहे हैं, या फिर, अ, एसएससी जीडी की कर रहे हैं, रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए रामबाण है। इसमें कंप्लीट GK है, Science है, Current Affairs और Computer है। इस PDF को परचेज करने के लिए दिए गए नीचे डिस्क्रिप्शन, अ, बॉक्स में लिंक से भी परचेज कर सकते हैं, या हमें व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर वेबसाइट से डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। इसका प्राइस दोस्तों वन फिफ्टी रुपीज़ है, तो आप इसे वन फिफ्टी रुपीज़ में ही परचेज कर सकते हैं। देखिए, आपको ना दोस्तों किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है और सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन प्राप्त करना है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना है, ताकि आगे से जितनी भी वीडियो आएगी उन सभी के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि किस अंग के दोषपूर्ण कार्य करने से मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ रोग हो जाता है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा अग्नाशय यानी कि पेनक्रियाज, तो ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का right answer. Question number seven आता है, मानव शरीर के किस भाग में पायरिया रोग लगता है? दोस्तों मानव शरीर के किस भाग में पायरिया रोग लगता है? तो दांत और मसूड़ों में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
और देखिए, अगर आपको Topic Wise पूरी Science को कवर करना है या फिर GK को कवर करना है तो मैंने अलग से Playlist बना रखी है और उन Playlist के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहाँ से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। एक बार देख लेना, अच्छी लगे तो सारी वीडियोस को देखिए। फिर आठवां क्वेश्चन आता है, एपिडर्मिक रोग किससे संबंधित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल यह है त्वचा से संबंधित, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा आठवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। नौवां क्वेश्चन आता है, शरीर में निम्नलिखित में से किसकी अधिकता से हृदयघात यानी कि हार्ट अटैक होता है? दोस्तों नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कोलेस्ट्रॉल, यानी कि right answer is option C हो जाएगा। ठीक है, तो ये कोलेस्ट्रॉल की वजह से होता है दोस्तों, राइट आंसर सी हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन आता है, विडाल टेस्ट का उपयोग किस संभावना की जांच के लिए किया जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा टाइफाइड, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर। दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन पोलियो का कारण है? दोस्तों देखिए, पोलियो का कारण जो है एक वायरस है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी रहेगा, ग्यारहवें क्वेश्चन का correct answer. Question number twelve आता है, मलेरिया रोग किससे प्रभावित करता है? तो मलेरिया रोग दोस्तों किसे प्रभावित करता है? तो ये करता है प्लीहा को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों आपका, एवियन इन्फ्लुएंजा यानी कि बर्ड फ्लू विषाणु को निम्न से निरूपित कर, आ, किया जाता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एच फाइव एन वन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, प्लाज्मोडियम जर्म्स किसकी उत्पत्ति करते हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मलेरिया की, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर। दोस्तों फिफ्टीन आता है, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं? दोस्तों ये होता है विटामिन सी की कमी से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगर आपको क्वेश्चंस का लेवल जो है वो अच्छा लग रहा है, सेशन पसंद आ रहा है, कम समय में आपको सारे क्वेश्चंस को कवर करा रहा हूँ, तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं इस वीडियो को उन तक जरूर पहुंचा दीजिएगा। दोस्तों सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है कि मायोपिया से क्या तात्पर्य है? तो देखिए मायोपिया से दोस्तों क्या तात्पर्य है, निकट दृष्टि दोष, दोष होता है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, रिकेट्स है एक बीमारी। तो रिकेट्स दोस्तों एक बीमारी है हड्डियों की, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी राइट आंसर।
दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण उत, उत्पन्न करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल मलेरिया, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, एमएमआर का टीका किस बीमारी में दिया जाता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मेसल्स, मम्प्स और रुबेला, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सी हो जाएगा उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी कमी से दांत की बीमारी होती है? दोस्तों दांत की बीमारी होती है फ्लोरीन से, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। इक्कीसवां क्वेश्चन आता है, बीसीजी का टीका किस रोग के विरोध में लगाए जाते हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ट्यूबरक्लोसिस, यानी कि क्षय रोग के लिए, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा दोस्तों इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। हाँ ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी कमी से व्यक्तियों को घेंगा नामक रोग हो जाता है? घेंगे में दोस्तों गला जो होता है ना वो सूज जाता है, मोटा हो जाता है, तो ये होता है दोस्तों आयोडीन की कमी से, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन आता है, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? दोस्तों टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आंत प्रभावित होती है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आता है, सिफिलिस किससे होता है? तो सिफिलिस किससे होता है दोस्तों? बिल्कुल सही उत्तर आप लोग कर रहे हैं जीवाणु से, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आता है, एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? दोस्तों एलिसा जांच जो है ये किस रोग की पहचान करती है? एड्स की, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, मिनी माता रोग किससे होता है? दोस्तों मिनी माता रोग किससे होता है? तो ये होता है पारा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का। ट्वेंटी सेवन आता है, निम्नलिखित में से किस रोग का संबंध गंभीर रूप से सोच एवं याददाश्त के खोने से है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, अल्जाइमर, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का correct answer. Question number twenty eight आता है, एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न रोग है। दोस्तों ये है आ, एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न रोग है दमा, है ना। तो राइट आंसर इज ऑप्शन दोस्तों क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। आपका उनतीसवां क्वेश्चन है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है?
जनन क्षमता क्षमता में कमी, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का correct answer. Question number thirty आता है, मानव नेत्र के दूरदृष्टि दोष को यह भी कहा जाता है। दोस्तों मानव नेत्र के दूरदृष्टि दोष को यह भी कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? हाइपरमेट्रोपिया, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर। थर्टी वन आता है, एथलीट फुट रोग किससे होता है? एथलीट फुट रोग दोस्तों होता है फंगस से, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का करेक्ट आंसर। दोस्तों सार्स का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है दोस्तों सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का करेक्ट आंसर। थर्टी थ्री आता है, कैंसर अस्थि मज्जा के कौन से भाग को प्रभावित करता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों ये हो जाएगा ल्यूकेमिया को, यानी कि राइट आंसर is सी, ये आपको याद रखना है। चौंतीसवां क्वेश्चन है, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका परिणाम है। तो हीमोफीलिया दोस्तों एक अनुवांशिक रोग है जिसका परिणाम है रक्त का नहीं जमना, ठीक है, राइट आंसर is D, ये आपको याद रखना है। पैंतीसवां क्वेश्चन है, क्षय रोग यानी कि टीबी मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? दोस्तों टीबी जो है वो मानव शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? फेफड़े को, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। छत्तीसवां क्वेश्चन है, फाइलेरिया रोग किससे उत्पन्न होता है? दोस्तों फाइलेरिया रोग जो है ये उत्पन्न होता है कृमि से, यानी कि right answer is option A, ये आपका याद रखना है। सैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आ, की कमी से एनीमिया रोग होता है? दोस्तों आयरन यानी कि लोह की कमी से, तो राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, किसके इलाज में कीमोथेरेपी उपयोग किया जाता है? तो कीम, कीमोथेरेपी दोस्तों उपयोग की जाती है कैंसर में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता? दोस्तों कलर ब्लाइंडनेस यानी कि वर्णअंधता जो रोग है ये ठीक नहीं किया जा सकता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, स्पॉन्डिलाइटिस बीमारी निम्नलिखित में से किस किससे प्रभावित करती है? तो स्पॉन्डिलाइटिस बीमारी निम्नलिखित में से किसे प्रभावित करती है? ये करती है दोस्तों मेरुदंड को, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी राइट आंसर। ठीक है, अब एक क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में, और ये इसी वीडियो का क्वेश्चन है, आपके लिए टेस्ट का क्वेश्चन है। बीसीजी का टीका किस रोग के विरोध में लगाए जाते हैं? ठीक है, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। मैं आशा करता हूँ कि हंड्रेड परसेंट सही आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। और ये वीडियो आपको कैसे लगी एक फीडबैक कमेंट भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए। ये PDF को परचेज करने में कोई भी डिफिकल्टी आ रही है तो व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करिए या फिर डायरेक्टली वेबसाइट या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से परचेज कर लीजिए। दोस्तों बहुत ही कम प्राइस में मैं आपको ये सारे क्वेश्चंस प्रोवाइड करा रहा हूँ। अगर आपको ये सारी PDF जो है ना अलग अलग उसमें चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना, आपको ये सारी PDF व्हाट्सअप पे मिल जाएगी, बट उसके लिए आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजना होगा। चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब करिए, खुद भी अपने दोस्तों को भी बोलिएगा, क्योंकि हमारे वन मिलियन दोस्तों जल्द ही होने वाले हैं। तो आप सबकी सपोर्ट से ये जितने जल्दी हो जाए हमारा उतना ही मनोबल बढ़ा रहेगा। Thank you so much, bye bye and take care. मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।